क्या आपको मालूम है कि Konsi Company ka laptop buy करना चाहिए? जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों का यही सवाल रहता है कि Konsi Company ka laptop buy करना चाहिए। अब मैं आपको बात करूं तो पिछले तीन चार महीने की मुझसे यूट्यूब पे और इंस्टाग्राम पे लोगों ने भर भर के पूछा है कि भैया Konsi Company ka laptop हम बाय करें। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको Konsi Company ka laptop buy करना चाहिए। अगर आप भी इस सवाल का जवाब ढूंढ रहे हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आपको एक laptop बाय करना है तो आप पाँच या दस मिनट तो इस वीडियो में दे ही सकते हो, क्योंकि इसमें आपको बहुत नॉलेज मिलने वाली है और बाद में आपको पछताना नहीं पड़ेगा और आप अपना एक सही डिसीजन ले पाओगे कि Konsi Company ka laptop आपको लेना है। दोस्तों एक और बात बताना चाहता हूँ कि जब आपको मालूम चल जाए कि Konsi Company ka laptop buy करना चाहिए तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि laptop लेने से पहले वैसे एक आइडियल जो क्वेश्चन होता है वो ये होता है कि आपका पर्पस क्या है laptop लेने का, यानी कि आपको laptop से काम क्या लेना है। और दूसरा सवाल ये होता है कि आपका बजट कितना है, आप कितने पैसे खर्च करना चाहते हो। अगर आपको बिल्कुल भी नहीं पता A B C D laptop के बारे में कि laptop कैसे सेलेक्ट करना चाहिए, किस पर्पस के लिए कौन सा laptop आपको लेना चाहिए, कितने बजट में मिल जाएगा, तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया था laptop buying guide कि laptop खरीदने से पहले क्या-क्या चीज़ें देखनी चाहिए। वो वीडियो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आप इस वीडियो के बाद उस वीडियो को ज़रूर देख लें, क्योंकि laptop एक मोटी इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हो तीस चालीस पचास हज़ार साठ हज़ार की, जो कि रोज़ रोज़ नहीं होती, तो आप अच्छा डिसीज़न ले पाओगे। और laptop के अंदर जो चीज़ें होती हैं, पार्ट्स होती हैं, किस काम क्या आता है, वो सब आपको मालूम पड़ जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि laptop के मामले में चार पाँच छः कंपनीज ही हैं जिनमें से आपको चूज़ करना होता है। यही सारी कंपनी के प्रोडक्ट आपको मार्केट में मिलते हैं या फिर ऑनलाइन भी आप सर्च करके देख लेना। बेसिकली चार पाँच कंपनीज के नाम ये हैं। पहली कंपनी है एचपी, दूसरी है डेल, तीसरी है एसूस, चौथी है एसर और पांचवी है लेनोवो। तो अब बात करते हैं कि Konsi Company ka laptop खरीदना चाहिए। ये सवाल जो है Konsi Company ka laptop खरीदना चाहिए, मैं जानना चाहता हूँ कि क्यों आता है लोगों के माइंड में। आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। जहाँ तक मुझे पता है कि लोग ये इसीलिए सोचते हैं कि उस कंपनी का laptop लिया जाए जिसका laptop जो है वो पाँच साल दस साल चले, यानी कि वो रोज़ रोज़ laptop तो नहीं ले सकते, ना ही लेते हैं। तो laptop लेना एक अपने जो पैसे इन्वेस्ट कर रहे हो आप अच्छे खासे तीस चालीस हज़ार पचास हज़ार साठ हज़ार, तो आप चाहते हो कि आपका laptop ऐसी बढ़िया कंपनी का हो जो कि ख़राब ना हो, पाँच साल दस साल चले। यही है ना बिल्कुल जेन्युइन चीज़। इसीलिए लोग सोचते हैं कि Konsi Company ka laptop हमें लेना चाहिए। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि एचपी या फिर डेल का laptop ले लो, वो बहुत साल चलता है, उसमें कोई ख़राबी नहीं आती है, बढ़िया कंपनी का laptop है। अब वो सही भी बोलते हैं क्योंकि उनके laptop पाँच साल दस साल चल चुके हैं, डेल और एचपी के कोई प्रॉब्लम भी नहीं आई उनको कभी लाइफ में। तो क्योंकि क्यों नहीं आई प्रॉब्लम? क्योंकि वो दस साल पहले laptop खरीदा था।
आज के टाइम में कोई भी laptop मैं आपको बता दूं 10 साल तो नहीं चलने वाला है, क्योंकि उसकी परफॉर्मेंस वैसी नहीं रहेगी एक एक दो साल बाद जो कि आपको स्टार्टिंग में मिलती है। हाँ, laptop आपका चल सकता है पाँच छः साल, दस साल भी लोग चला लेते हैं, लेकिन अब वो क्वालिटी वो प्रोडक्ट आपको नहीं मिलेगा आज की डेट में जो आपको दस साल पहले मिलता था। इसीलिए वो लोग ट्रस्ट करते हैं एचपी या फिर डेल पे, क्योंकि वो सोचते हैं कि हमारा laptop तो दस साल चल गया था, इसीलिए हम तो यही कंपनी का laptop लेंगे। मैं आपको बता दूं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि पहले के टाइम में क्या होता था, laptop जब बनते थे तो फोकस रहता था कंपनीज का क्वालिटी के ऊपर, और क्वालिटी प्रोडक्ट होता था, अच्छी अच्छी क्वालिटी का होता था तो 10 साल चल जाता था। लेकिन आज के टाइम में कंपटीशन के अंदर क्वालिटी के ऊपर फोकस नहीं है उनका, उनका फोकस है कम प्राइस के अंदर ज़्यादा अच्छे फीचर्स देना। अगर वो नहीं देंगे तो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे मार्केट में, क्योंकि बहुत सारे कंपटीशन हो गए। पहले इतना कंपटीशन नहीं था और पहले मार्केटिंग स्ट्रेटजी भी वो नहीं होती थी जो आज की डेट में होती है कंपनीज की। तो आज की टाइम में वो ऐसा प्रोडक्ट तो नहीं बनाने वाले कि जो 10 साल तक चले। आप इस चीज़ को समझ सकते हो किसी और एग्जाम्पल से। आप कोई भी प्रोडक्ट ले लो, पहले के टाइम में जो 10 साल 20 साल पहले, चाहे वो टीवी हो, चाहे वॉशिंग मशीन हो, चाहे वो फ्रिज हो, चाहे वो आपका टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो, पहले की जो चीज़ें आज तक लोगों की चल रही हैं। लेकिन अगर आप कंपेयर करोगे पिछले कुछ सालों से तो तीन चार साल पाँच साल के अंदर जो भी चीज़ें ली होंगी वो ख़राब हो गई होंगी, वो उतनी नहीं चलती हैं जितनी कि पहले चलती थी। रीज़न सेम है कि कंपटीशन बढ़ गया है। पहले क्वालिटी पे फोकस होता था, अब क्वालिटी पे फोकस नहीं होता, अब फोकस होता है कम प्राइस में ज़्यादा फीचर्स देने का। तो इसीलिए उतने लॉन्ग लाइफ तक तो चीज़ें नहीं चलती हैं। लेकिन अब बात करते हैं कि Konsi Company के लिए आपको जाना चाहिए, क्यों लोग डेल और एचपी पे भरोसा करते हैं। तीन चीज़ों की वजह से डेल और एचपी पे लोग भरोसा करते हैं। पहली चीज़ है ब्रांड रेपुटेशन। इतना पुराना ब्रांड है तो इसीलिए उनकी चीज़ें लोगों की अच्छी चली हैं, इसीलिए लोग उस पर भरोसा करते हैं। दूसरा पॉइंट है after sale service. After sale services, ये बात ठीक है कि डेल और एचपी की बेटर होती है दूसरे laptop company के कंपैरिजन में। तीसरा पॉइंट है ट्रस्ट। लोगों का ट्रस्ट बना हुआ है इस बड़ी कंपनी के ऊपर, इसीलिए लोग उसकी तरफ ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो यही तीन रीज़न है जिनकी वजह से एचपी और डेल के laptop जो है वो एक्सपेंसिव भी होते हैं, महंगे भी होते हैं इन कंपैरिजन टू अगर आप एसूस या फिर लेनोवो की बात करो या फिर एसर की बात करो। तो यही रीज़न है इनके laptop थोड़े से महंगे होते हैं। लेकिन वही बात करूं अगर मैं एसूस, एसर और लेनोवो की, इनके अंदर आपको कम प्राइस में ज़्यादा अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। लेकिन मैं बात करूं क्वालिटी की और ड्यूरेबिलिटी की, तो अब समझो कि सारे कंपनीज के laptop एक ही बराबर हैं और कोई भी laptop 10 साल तो नहीं चलने वाला है। एक दो साल की कंपनी गारंटी देती है और ऑन साइट वारंटी होती है सबकी, तो उतना तो laptop आपका अच्छा ही चलता है। उसके बाद आपको परफॉर्मेंस में चेंजेस दिखते हैं, laptop जो है सर्विस मांगता है और कभी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आपकी आती हैं। लेकिन अगर आप कोई भी कंपनी का laptop इनमें से खरीदते हो तो आज की डेट में सबका क्वालिटी प्रोडक्ट एक सा ही होगा और कोई भी laptop 10 साल के लिए नहीं चलने वाला है। हाँ, लेकिन अगर आप ब्रांड वैल्यू की तरफ जाना चाहते हो, आफ्टर सेल सर्विस आपको अच्छी चाहिए, तो आप एचपी या डेल की तरफ जा सकते हो। लेकिन ऐसी कोई थ्योरी नहीं है कि एचपी और डेल के laptop जो है लंबे समय तक चलते हैं आज की डेट में और कभी ख़राब नहीं होते। रीज़न मैंने आपको बता दिया कि ऐसा क्यों लोग सोचते हैं कि एचपी या डेल में से लेंगे।
और मैंने आपको डिफरेंस भी बता दिया कि पहले क्या डिफरेंस होता था और आज की डेट में क्या डिफरेंस है। तो आप उस कंपनी का laptop ले सकते हैं जो आपके प्राइस में आपको अच्छे स्पेसिफिकेशंस दे रहा है। इसके अलावा मार्केट में और भी ब्रांड आ चुके हैं जो आपको और कम प्राइस में और अच्छे फीचर्स दे रहे हैं। तो अगर आप वो कंसीडर करना चाहते हो तो वो आपकी चॉइस है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा यही पाँच छः कंपनीज हैं, इनके अंदर से आप laptop चूज़ कर सकते हो, कोई आपको इशू आने वाला नहीं है। ये एक मशीन है, हो सकता है एचपी या डेल के अंदर कोई इशू आ जाए एक दो सालों में, और हो सकता है कि एसर या लेनोवो का laptop दस साल चल जाए, उसमें कोई भी इशू ना आए। तो आप सब चीज़ों को देखिए, समझिए और परखिए, और उसके बाद आपको सवाल का जवाब मिल ही जाएगा कि आपको किस कंपनी का laptop आखिर में लेना चाहिए। मैं अपने कुछ रिकमेंडेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगा, आप जाकर के वहां चेक कर सकते हैं। और अगर आपका कोई सवाल हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, वहाँ पे मैं आंसर दे दूंगा आपका। और वो वीडियो ज़रूर देख लें जो मैंने बनाया था laptop के ऊपर कि laptop खरीदने से पहले आपको क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए, क्या क्या ध्यान में रखनी चाहिए। उससे आपका जो माइंड है वो और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा और आप अपना अच्छा laptop चूज़ कर पाओगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।